विहार विधान सभा चुनाव से पहले ततकालीन डीजीपी गुपतेश्वर पांडे सुर्ख्यों में थे सुशान सिंग राजपू सुसाइड केस में धमाल मचाय हुए थे एक्ट्रिस रिया चकरवर्ती को आउकाद दिखा रहे थे सियासी महाथवकान शाओं के चलते आनन फानल में नौकरी से स्टीफा देकर जेडियू जोइन कर लिया माना जा रहा था कि गुपतेश्वर पांडे चुनावी मैदान में बकसव जिले के किसी सीट से ताल ठोकते नजर आएंगे लेकिन उनके अर्मानों को जोर का जटका लग गया ऐसे में सभी जानना चाहते हैं कि आखिर जोर शोर से राजनीती में उतरने वाले गुपतेश्वर पांडे के टिकट पाने के लालसा क्यों पूरी नहीं हुई तो आईए जानते हैं इसके पीछे की इंसाइट स्टोरी के बारे में सियासी जानकारों की माने तो डीजीपी रहते हुए गुपतेश्वर पांडे ने सुशान सिंग राजपूत प्रकरण को लेकर जिस तरह बयान दिये और सियासी टिपणी की उसके बाद यदि बीजेपी उन्हें टिकट देती तो उसका नुकसान भविष्य में महाराश्वर में देखने को मिल सकता था दूसरा महाराश्वर के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंदर फड़न्विस इंदिनों बिहार में चुनाव का काम देख रहे हैं ऐसे में अगर पांडे जी को टिकट मिलता तो महाराश्वर में ये संदेश जाता कि गुप्तेश्वर के बयानों के पीछे बीजेपी और देवेंदर फड़न्विस हैं प्लाहर है बीजेपी इस रिस्क को लेना नहीं चाहती क्योंकि महाराश्व में भी अंदर खाने पार्टी अपने लिए संभावनाएं तलाश रही है कहा ये भी जा रहा है कि बीजेपी के दबाव में ही जेडियू ने भी गुप्तेश्वर पांडे को टिकट नहीं दिया इसी के चलते बदनामी से बचनी के लिए ही जेडियू ने बकसर की सीट बीजेपी के कोटे में दे दी है खबरों की माने तो जब गुपतेश्वर को बीजेपी की ना हो गई तो उन्होंने जेडियू से किसी अन्य सीट के लिए हाथ पैरमारना शुरू किया लेकिन फिलहाल बीजेपी और जेडियू में उनके लिए पूरी तरह से दर्वाजे बंद कर दिये गए हैं हाला कि ये पहली बार नहीं है जब पांडे जी को राजनीती में आने के लालसा को पलीता लगा हो करीब 11 साल पहले भी उन्होंने साल 2009 में वियारस लिया था गुपतेश्वर पांडे को उम्मीद थी कि बकसर से बीजेपी के ततकालीन सांसर लाल मुनी चौबे को पार्टी 12 से प्रत्याशी नहीं बनाएगी ऐसे में वो पुलिस की नौकरी से स्तीफा दे कर सियासी गोटियां सेट करने में लगे थे लेकिन उस बार भी उनके अर्मानों पर पानी फिर गया था और अब एक बार फिर उन्हें जोर का जटका लगा है फिर रुपोर्ट